सो हे देयर बच्चों, welcome back to imate foundation. बच्चों अब से आप लोग की पूरी की पूरी class 10 की physics की वीडियो फिर से आने वाली है, ठीक है। और ये हमारी फर्स्ट वीडियो, इस वीडियो के अंदर बच्चों हम लोग बात करेंगे व्हाट इज force, ठीक है। हम लोग समझेंगे what is exactly force and how it is in work in real life. हम लोग क्लियरली समझेंगे डेफिनेशन क्या है, ठीक है। ये सारी चीज़ें बस इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं, बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो मैं हूँ Gautam Verma and this video is from imate foundation. So let's begin this video बच्चों, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपने हैंड पे आ जाते हैं। तो हम लोग को पढ़ना बच्चों what is force, what is, okay, let me take a new file, sorry, इसको मैं क्लोज करके फिर से ओपन कर लेता हूँ। हमको पढ़ना है बच्चों what is force, what is force, हमको ये Force पढ़ना है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट इज Force, तो आप क्या बोलोगे? मैं पूछूंगा आपसे बच्चों आप Force का मतलब क्या समझते हो, तो आप क्या बताओगे? बताइए आपको क्या लगता है कि व्हाट इज Force? देखो बच्चों, Force का मतलब आप मोस्टली यही बोलोगे कि जब भी हम किसी चीज़ को धक्का मारते हैं या फिर जब हम किसी चीज़ को खींचते हैं तो Force लगता है, ठीक। मोस्ट ऑफ द टाइम आप लोग यही समझते हो कि जब हम किसी चीज़ को धक्का मारते हैं या फिर किसी चीज़ को खींचते हैं या फिर किसी चीज़ को ढकेलते हैं तो हम उसमें Force अप्लाई करते हैं, आप यही बोलोगे, ठीक। और Force की डेफिनेशन भी आपको याद होगी, और वो डेफिनेशन क्या है? डेफिनेशन वो ये है कि अ पुश और पुल, अ पुश और pull which can change, which can change, change three things. क्या बच्चों? पहला शेप, शेप, दूसरा साइज एंड तीसरा state. That is very important, state, state of object. ये एक डेफिनेशन है, ठीक, स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट, ये तीन पॉइंट। तो यही स्टैंड एक डेफिनेशन है। अब इस डेफिनेशन का मतलब क्या है समझो बच्चों। अ पुश और pull which can change the shape. क्या शेप? शेप कैसे चेंज कर सकता है Force, आप सोच के बताओ। अगर मान लो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, मान लो प-, मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, मान लो मेरे पास ये क्यूब है, क्यूब है, ठीक। अगर मैं इस क्यूब पे ढेर सारा Force अप्लाई करूँ, क्यूब नहीं, फॉर एग्जांपल अगर हम रियल लाइफ एग्जांपल की बात करें तो अगर मेरे पास एक बैलून है, बैलून है जो कि स्फेरिकल शेप का है, कैसा बच्चों? मेरे पास मान लो एक बैलून है जो कि स्फेरिकल शेप का है, लेट मी इरेज दिस बच्चों, ओके, सो मेरे पास एक बैलून है, मेरे पास एक बैलून है, ठीक, बैलून का ये शेप है, this is a balloon, this is a balloon. अगर इस बैलून पे मैं Force लगाऊं तो बच्चों क्या होगा? अगर इस बैलून पे मैं, अगर इस बैलून पे मैं, इस पे मैं Force लगाऊं तो क्या होगा? Force की वजह से इसका शेप थोड़ा चेंज हो जाएगा, इसका शेप थोड़ा सा चेंज, जब तक Force लगता रहेगा, जब तक Force लगता रहेगा इसका शेप चेंज होगा, होगा चेंज। तो force can change the shape of an object, force can change the shape of an object, ठीक। अब सेकेंड इज साइज। साइज का एग्जांपल बात करें बच्चों तो रबड़ बैंड जब हम स्ट्रेच करते हैं तो उसकी साइज चेंज होती है ना, होती है ना। स्प्रिंग, स्प्रिंग को जब हम स्ट्रेच करते हैं, जब बहुत ज़्यादा स्ट्रेच कर देते हैं तो उसकी साइज चेंज हो जाती है, ठीक। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें स्प्रिंग की तो कुछ इस तरह होती है स्प्रिंग, इस तरह होती है स्प्रिंग, ठीक। जब हम इसको Force अप्लाई कर देते हैं दोनों तरफ से, जब इसको हम दोनों तरफ से Force अप्लाई कर देते हैं तो ये कुछ टाइम बाद कुछ इस तरह हो जाती है, हो जाती है ना, और उसके बाद ये ऐसी ही रहती है, ठीक। तो इसकी शेप भी चेंज हो जाती है, होती है, सॉरी इसकी साइज भी चेंज हो जाती है, होती है। तो force can change the shape and size of an object. अब बात करते हैं what is state of an object. देखिए स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। समझते हैं what is state of an object. State, what is state of an object, state of object. देखिए बच्चों, स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट की जब भी मैं बात करूं तो बेसिकली आप ये समझिए कि ऑब्जेक्ट किस स्टेट में, स्टेट मतलब कि या तो रेस्ट या तो मोशन, ठीक है। ऑब्जेक्ट का क्या स्टेट है यही उसका स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए मेरे पास एक पर्सन है पी वन, पर्सन एक पी वन, मेरे पास एक पर्सन है पी वन जो कि रेस्ट में है, ठीक है। मेरे पास एक पर्सन है पी वन जो कि रेस्ट में है। अगर ये रेस्ट में है तो ये इसका state of an object rest हो जाएगा, ठीक। और वही मेरे पास एक और पर्सन है, अच्छा ये पी वन हो गया, मेरे पास एक और पर्सन है पी टू, ठीक। पी टू जो है वो मोशन में है, पी टू जो है वो मोशन में है, ठीक। पी टू जो है वो मोशन में है, तो इसका स्टेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट हो जाएगा मोशन में, ठीक। अब, अब ये बात देखिए बच्चों कि अगर मैं, सॉरी इसको मैं पी वन कर देता हूँ, इसको मैं पी वन कर देता हूँ, इसको पी टू कर देता हूँ, ठीक। अगर मैं Force लगाऊंगा, अगर मैं Force लगाऊंगा बच्चों, अगर मैं पी वन पे Force लगाऊंगा, अगर मैं पी वन पे Force लगाऊंगा तो पी वन, तो पी वन रेस्ट से मोशन में आ जाएगा, रेस्ट से मोशन में आ जाएगा, आ जाएगा ना। रेस्ट में था, उस पर मैंने Force लगाया तो मोशन में आ जाएगा। अगर मैं रेस्ट में हूँ, मुझे कोई पीछे से धक्का मारे तो मैं मोशन में आ जाऊँगा, आ जाऊँगा। और सेम इसी का जस्ट उल्टा, अगर हम P2 की बात करें तो अगर P2 मोशन में है बच्चों, अगर P2 मोशन में है और अगर मैं Force लगा दूं इधर से, Force लगा दो इधर तो, तो P2 क्या मेरा रेस्ट में आ जाएगा? P2 क्या मेरा रेस्ट में आ जाएगा? P2 रुक जाएगा। अगर हम दौड़ते हैं सडनली हमको कोई धक्का मार के रोक दे तो हम रुक जाते हैं, हो जाएगा। तो रेस्ट से मोशन में इसका स्टेट चेंज हुआ P1 का, और सिंपली और इसका मोशन से रेस्ट में चेंज हुआ, हुआ ना। तो इन दोनों में स्टेट चेंज हुआ। इसका पहले स्टेट था रेस्ट, बाद में इसका स्टेट हो गया मोशन, और इसका पहले स्टेट था बच्चों मोशन, बाद में हो गया रेस्ट, हुआ ना। किसकी वजह से हुआ बच्चों? Force की वजह से हुआ, ठीक है। तो Force के हम लोग बेसिक डेफिनेशन समझे कि व्हाट इज अ Force, ठीक, Force क्या क्या चीज़ें कर सकती है, ठीक है। इस वीडियो में बच्चों हम लोग इतने ही कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे कि how force is a vector quantity, ठीक है बच्चों। थैंक यू फॉर वॉचिंग बच्चों।